असलम आलेकूम हलो दोस्तों सभी भाई वेहन को आप सब कैसे हैं उमीद करती हूं कि आप सब भी अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं तो चलिए दोस्तों आज कब लोग शुरू करते हैं तो दोस्तो सुबा का सारा काम निप्टाने के बाद आप मैं जा रही हूं बरस करने के लिए दोस्तो अभी हम लोग का वीडियो तीन चार दिनों से नहीं आ पा रहा है क्यूंकि अभी हमारे घर में थोड़ा सा प्रॉबलम चल रहा है और रोसनी का दादा का तब्यत खराब है और उनको लकवा मार दिया है इसी के वज़े से घर में थोड़ा बहुत ही ज़्यादा परेसानी है तो दोस्तो इधर रोसनी के दादा को देखने के लिए आए हैं हमारे रिष्टेदार लोग और दोस्तो रोसनी का दादा का इलाज हो गया है हम लोग इलाज करवा कर ले आए हैं और बीस दिन का दवाई दिये हैं और बोले हैं बीस दिन के बाद फिर से ले आना तो अच्छे से ठीक हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों मामा ससुर को चाय दे देते हैं ये आए हैं तो तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं जल्दी से सब के लिए रोटी बना देते हैं और रोसनी के दादा को गोली और भी खाना है तो मैं जल्दी से रोटी बना कर दे दूंगी तो अपना दवाई जल्दी से वो खा लेंगे तो ये देखे दोस्तों आटा अच्छे से सना चुका है और रोषनी की दादी बोल रही है कि जल्दी से रोटी को बना के दे दे तो दोस्तों अभी हम लोग रोशनी के दादा को सिर्फ सिंपल ही खाना खिला रहे हैं क्योंकि डॉक्टर भी बोले हैं कि एकदम परहेच करना जरूरी है तो दोस्तों अभी रोटी और लोकी का साधा भुंजिया से रोशनी के दादा रोटी खाएंगे तो यह देखिए दोस्तों मैं पूरा रोटी को अच्छे से बना चुकी हूँ तो दोस्तों अब मैं जा रही हूं इसको खाने के लिए क्यूंकि आज मैं सुबह-सुबह मेरे को बहुत ही ज़्यादा भूख लग रहा है क्यूंकि मैं रात को खाना खाकर नहीं सुई थी मेरा तब यह थोड़ा ठीक नहीं था इसलिए दोस्तो रोटी में खाने के लिए मैं जारिंग टमाटर का चटनी बनाऊंगे और रोटी और चटनी बहुत ही अच्छा लगता है ठांड की दिनों में खाने में तो चलिए दोस्त अब जल्दी से चटनी को पीस लेते हैं आप वीडि मैं आप च्ला मुझोइ उल्दाव तो जार्त देटे हैं कि दोस्तो सास अम्मा बोल रहें हैं कि रोचनी के दादा के लिए भाजी बनादे मुनगा का बाजी भाज़ा मन्स भी होता है तो उनके लिए हम लोग बना देंगे और अच्छा भी रहता है तो उनके लिए हम उसटो में मुंगा को अच्छे साफ कर चुकी हूं तो चलिए चलते हैं तलाब में मचली पकड़ने लिए कि आज हम लोगे घर में महमान लोग आ रहे हैं रोसनी को दादा के देखने के लिए दोस्तों उनका तबियत खराब है तो उनको आ रहे हैं देखने के लिए तो दोस्तों जब आ ही रहे हैं तो उनके लिए कुछ बनाना पड़ेगा तो चलिए चलते हैं तलाब में मचली पकड़ने के लिए तो यह देखे दोस्तों आज तो एकी बार में कितना जादा मचली निकल गया है पुरा जाल भरा हुआ है तो एकी बार में हो गया हम लोग के लिए सबजी बनाने के लिए तो दोस्तों आज तो रोसनी के अबू बहुत ही अच्छा मचली पकड़े आप लोग भी देखें कि एकी बार जाल फेकने से कितना ज्यादा मचली निकल गया तो अब दादा को बुलाने का कोई जरूरत नहीं अब यहीं मचली पकड़ेंगे तो यह देखें गई जो हम लोग मचली पकड़े थे तलाब से इसको में और नानी साफ कर रहे हैं तो दोस्ता इन लोग जल्दी जल्दी मचली को साफ कर रहे हैं ताकि की महमान लोग से आने से पहले हम लोग बना सके मचली सबजी तो यह देखें दोस्तों अभी दो पहार का टाइम है और इधर मेरा मचली का सबजी भी बन कर रेडी हो गया है तो चलिए दोस्तों मामी लोग को भी भूख लगा होगा कियोंकि काफी टाइम हो गया है तो उनलोग को भी जल्दी से खाना हो गयरा दे देंगे फिर उनलोग खा लेंगे दोस्तों मचली का सबजी कितना अच्छा बन कर तयार हो गया है और उनलोग का खाना खाने कभी टाइम हो गया है तो चलिए ले जाकर दे देते हैं खाएंगे खाना और दोस्तों आज मामा लोग बोल रहे हैं कि आज हम लोग नहीं रुखेंगे क्योंकि हमारे घर में बहुत सारा काम है तो हम लोग जल्दी ही चले जाएंगे तो दोस्तों उनलोग को हम लोग खाना खाने के लिए दे देंगे तो उनलोग अराम से खाना खा रहे हैं तो चले दोस्तों मैं भी जल्दी से नहाद हो आकर रेडी हो जा रहे हूं अगर सास्वामा बैठें अगर उनलोग कुछ लेंगे तो वो दे देंगे दोस्तों आज तो बहुत तेज धूप किया है तो आज बहुत ही ज़्यादा गर्मी भी लग रहा है तो मैं सोचरिम जल्दी से नहाद हो आलूँ पता नहीं लाइट और कट जाएगा तो मैं नहाद भी नहीं पाऊंगी अब दोस्तों हम लोग कर दुकान भी खाली हो गया है वह रोसनी के दादा का बहुत जादा तबियाद खराब हो गया था उसके वजब दोस्तों हमी लोगों को समान लाने के लिए पड़ेगा तो अभी रोसनी के दादा कभी तब्यत खराब है तो हमी थोड़ा बहुत समान लेकर आ जाएंगे कि बहुत ही सारे गराहाक वापस लोड़ जा रहे हैं तो समान लाना भी जरूरी है तो यह देखें दोस्तों हम लोग किराना दुकान में पहुंच चुकें और हम लोग यहीं से समान लेते हैं तो चलिए अब जल्दी जल्दी समान निकलवाते हैं दोस्तों ये बोल रहे हैं कि आपके ससुर समान लेने के लिए नहीं आये तो मैं बता रहे हूं कि उनका तबियत खराब हो गया है इसलिए हम लोग आए हैं तो ये देखे दोस्तों हम लोग को जितना समान का जरूरत था तो उसको हम लोग ले चुके हैं तो चलिए अब यहां से निकालते हैं क्योंकि ठंड भी लगने लग रहा है तो ये देखे दोस्तों समान को लाते लाते काफी ज़्यादा साम हो गया है तो चलिए सारा समान को अब दुकान में हम लोग सेट कर देते हैं वैसे तो दोस्तों हमारे दुकान का बहुत सारा समान घटा हुआ है तो उसको भी लाना पड़ेगा तो दोस्तों अभी मैं जितना समान लेकर आई हूँ तो उसको पहले सेट कर देती हूँ फिर एक दो दिन में हम लोग और भी समान लेकर आ जाएंगे तो यह देखें दोस्तों रोसनी के दादा को इतना सारा दवाई दिये हैं और इसको अभी हम लोग खिला रहे हैं और इधर देखें रोसनी के दादा को राइट साइट को लगवा मार दिया है तो इधर मेरी भांजी अच्छे से तेल मालिस कर रहे हैं कर दो